Hello everyone, welcome to Gagan's virtual classroom. ये वीडियो उन स्टूडेंट्स के लिए है जिन्होंने Class 11th में चंडीगढ़ के गवर्नमेंट स्कूल्स में Admission लेनी है फॉर the session 2022-2023। तो आप सभी के लिए गुड न्यूज़ है। बहुत से स्टूडेंट्स को प्रॉब्लम आ रही थी, अभी तक उनके फॉर्म नहीं फिल हो पा रहे थे, फॉर्म फिल करने में प्रॉब्लम थी, कुछ एडिट नहीं हो रहा था। तो डिपार्टमेंट ने date Extended कर दी है। अब जो डेट आगे हो चुकी है फॉर्म फिल करने की, तो अभी भी 2nd Counselling का प्रोसेस चल रहा है, आप अभी भी फॉर्म फिल कर सकते हैं। तो वो हम देखेंगे डिटेल में क्या नोटिस है डिपार्टमेंट की तरफ से। ऑल्सो बहुत से स्टूडेंट्स जो है क्वेरीज आ रही हैं उनकी कि जिन्होंने फर्स्ट Counselling में रजिस्ट्रेशन नहीं किया या और भी बहुत सी क्वेरीज, तो वो भी हम इस वीडियो में आंसर करेंगे। तो ये देखिए, ये चंडीगढ़ एजुकेशन डिपार्टमेंट की ऑफिशियल वेबसाइट पर नोटिस है regarding extending the date for 2nd Counselling. तो ये जो है आपकी date Extended हो चुकी है 19 सितंबर 5 पीएम तक। तो जिन्होंने अभी तक फॉर्म नहीं फिल किया वो अभी भी कर सकते हैं। ये देखिए यहाँ पर लिखा है on the request of the applicants, कि एप्लीकेंट्स की रिक्वेस्ट पर जिन्होंने ऑलरेडी अप्लाई किया था Admission के लिए फर्स्ट वीक ऑफ अगस्त में, और जो चाहते थे कि अभी Counselling 2nd Counselling जो है और भी उनको टाइम मिले फॉर्म फिल करने का, तो उनकी रिक्वेस्ट पर ये 19 सितंबर 5 पीएम तक उन्होंने डिपार्टमेंट ने date Extended कर दी है और सभी एप्लीकेंट्स ने अपने choice of schools and subject form में फिल करना है और सबमिट कर देना है 19 सितंबर 5 पीएम से पहले। तो ये आपकी date Extended हो चुकी है। अब हम बात करेंगे जो स्टूडेंट्स बोल रहे थे कि मैम हमने फर्स्ट Counselling में रजिस्ट्रेशन नहीं की, तो 2nd Counselling में ऐसा कोई ऑप्शन दिखाई नहीं दे रहा कि आप रजिस्ट्रेशन कर पाएँ। तो जिन स्टूडेंट्स ने फर्स्ट Counselling में रजिस्टर किया था उन्हीं के पास ऑप्शन है अपनी प्रेफरेंसेस को एडिट करने का और फिर से फॉर्म को सबमिट करने का। लेकिन फिर भी कोई भी डाउट होता है तो डिपार्टमेंट ने प्रोस्पेक्टस में हेल्पलाइन नंबर्स दे रखे हैं, हमें वहाँ पर जाकर कोई भी जानकारी चाहिए, कोई भी इंफॉर्मेशन है, वहाँ पर हम कॉल कर सकते हैं। तो कोई भी गाइडेंस के लिए जो प्रॉपर गाइडेंस हमें दे सकते हैं वो हेल्पलाइन नंबर्स हैं। तो सभी को मैं बार-बार बताती हूँ कि अगर कोई ऐसी इन्फॉर्मेशन चाहिए तो या तो चंडीगढ़ एजुकेशन डिपार्टमेंट की ऑफिशियल वेबसाइट पर देखना है या उन हेल्पलाइन नंबर्स पे कॉल करके पूछनी है। तो जिन स्टूडेंट्स ने रजिस्ट्रेशन नहीं की थी फर्स्ट Counselling में, वो स्टूडेंट्स अभी तक तो क्योंकि उसमें ऑप्शन नहीं है रजिस्ट्रेशन करने का तो वो नहीं कर पाएँगे, लेकिन आगे हो सकता है थर्ड Counselling में या फिर इसी में कुछ चेंजेस हो जाएं, तो आप हेल्पलाइन नंबर्स पर कॉल करके कंफर्म कर सकते हैं।
एंड जो कट ऑफ परसेंटेज वाले जो स्टूडेंट्स पूछ रहे हैं कि कितनी कट ऑफ परसेंटेज हो सकती है सेकेंड Counselling में और क्या इतनी परसेंटेज में हमें Admission मिल जाएगी या नहीं, तो ये मैं बार बार बताती हूँ कि कभी भी हम हंड्रेड परसेंट श्योर नहीं हो सकते हैं, क्योंकि हमारी परसेंटेज जितनी है और हम किस स्कूल में और किस स्ट्रीम में अप्लाई कर रहे हैं, उसी स्कूल और स्ट्रीम में कितने स्टूडेंट्स और अप्लाई कर रहे हैं जिनकी परसेंटेज हमसे कम है या ज़्यादा है। तो ये बहुत से फैक्टर्स डिसाइड करते हैं कि हमें Admission स्कूल में मिल जाएगी या नहीं। तो पहले हम बिल्कुल नहीं बता सकते, लेकिन हम फर्स्ट Counselling में जो कट ऑफ परसेंटेज है उसको देखकर हम आइडिया ज़रूर लगा सकते हैं कि हमारे कितने चांसेस हैं। सो स्टूडेंट्स जिन्होंने अभी तक Admission के लिए अप्लाई नहीं किया है, रजिस्ट्रेशन जो है कर चुके हैं फर्स्ट Counselling में और अब उन्होंने अपनी प्रेफरेंसेस चेंज करनी है या जिन्होंने माइग्रेशन करवाना है स्कूल का, वो करवा सकते हैं। आपके पास डेट 19 सितंबर 5 पीएम तक एक्सटेंड हो चुकी है। So all the best.